आज इस वीडियो में मैं आपके लिए पंजाब से सरकारी भरती की अपडेट लेकर आ चुकी हूँ डारेक्ट्रेट सिख्या भरती पंजाब से ETT टेचर की काफी जादा वकेंसे आ चुकी हैं और मैं आपको बता दूँ यह जो वकेंसे अलगला कोटा में आ रहे हैं जैसे जर्नल, EWS, कुछ स्पोर्ट कोटा के लिए भी जो वकेंसे वो मेंशन की गई हैं इससे पहले कि हम आगे बढ़ें सभी सरकारी नौकरियों की अपडेट्स, सरकारी रिजल्स, एड्मिट कार्ट की जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट डेलीनौकरी.com को भी जरूर चेक करें देखिए दोस्तों मैंने आपको बता दिया Department of School Education पंजाब से ETT टीचर की वकेंसे जो हैं वो 1664 जो हैं वो आ चुकी हैं तो चलिए अब नज़र डालते हैं इसकी eligibility requirement के ओपर कि क्या eligibility जो है वो demand की गई है देखिए अगर हम age limit की बात करें तो यहां जो age है वो आपकी 18 to 37 years के बीच पीच होनी चाहिए और कुछ categories है उनको जो है age में relaxation दी जाएगी चलिए अब बात करते हैं थोड़ी eligibility की detail में मैं आपको बता दू अगर आप यह जो ETT teacher की vacancy आ रही हैं Department of School Education पंजाब से अगर आप इस जोब पे apply करना चाहते है तो आपने graduation pass क्यों वित minimum 55% marks in the case of journal category candidates और अगर आप schedule caste, schedule tribe, OBC categories हैं या physically handicapped candidates हैं तो आपके 50% marks होने चाहिए पर धियान रे from a recognized university or institution provided that the candidates who have done or doing the ETT course with 10 plus 2 qualification shall be considered for appointment and with the service under these rules as one time major till the first year of April 2021 in order to remove the hardship of those candidates who have acquired the set qualification under the previous rules चली नजर डालते हैं आगे, should possess 2 years elementary teachers training course अगर आप यह जो ETT teacher की पंजाब में vacances आ रही हैं अगर आप इन पर apply करना चाहते हैं तो आपके बस 2 years elementary teacher training course होना चाहिए किसी recognized university या institution के द्वारा और 2 years diploma in elementary education और qualification as per guidelines of the national council for teachers education और दोस्तों ध्यान दीजिए अपने PSTET 1 जो है वो पास किया होँ चली आगे बढ़ते हैं और pay scale पे नजर डालते हैं कि कितना वेतन जो है वो अगर आप सिलेक्ट हो जाते तो आपको salary जो मिलेगी रुपीज 10,300 पर मन्त रहेगी चली आप भरती प्रक्रिया पर नजर डालते हैं मैं आपको डिटेल में भी भरती प्रक्रिया बताऊंगी और भी important dates बताऊंगी बट अगर आप फर्स टाइम इस चानल पर विजिट कर रहे हो तो जल्दी से subscribe करो जैसे subscribe करो कि आपको तुरन सरकारी नौकरी के updates जो है वो मिल जाएंगी देखिए भरती प्रक्रिया में जो first round है वो है return test और जो लोग return test को clear कर लेते हैं उसके बाद उनका educational qualification को भी कुछ consider किया जाएगा उसके बे कुछ marks रखे गए हैं और इसके बाद जो next round आएगा वो document verification का है अब दोस्तों बात करते हैं application fee की पर धियान दीजिए जो आपको fee पे करनी थू चलान in any branch of Punjab National Bank और यहां मैं आपको category wise fees बताऊंगे SCST को 500 रुपे, formal soldier himself nil और journal and other categories को 1,000 रुपीज अगर important dates पे नजर डाले तो last date for online registration is 23rd March 2020 शाम 5 बजे तक और जो last date for online application submission जो है वो 25th March 2020 शाम 5 बजे तक चली अब बात करते हैं how to apply की कि आपको कैसे apply करना है आपको सिरफ online mode से apply करना है और आप नीचे जो description में dailynaukri.com का link जो द apply कर सकते हैं तो दोस्तों ये तो है department of school education पंजाब से ETT teacher की vacancy की पूरी information अगर आप और जानकारी चाहते हो तो नीचे description में dailynaukri.com के link पे click करें उधर जाकर आप detail में information collect कर सकते हो और साथ ही online भी apply कर सकते हो अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप comment करके पूछ सक तो है तो है तो है